चलो अब बात करते हैं front pitch और back pitch की। और हम लोग इसको समझने के लिए एकदम बेसिक सा आइडिया है, एकदम बहुत ईजी है। मान लो कि ये हमारा आर्मेचर है, ठीक है, जैसे हम पिछले वीडियो में बनाते थे आर्मेचर, वैसे बना के रखे हैं। अब मान लो कि यहाँ से ये कंडक्टर गया, ठीक है। अब इस कंडक्टर को एक टर्न कंप्लीट करना है, कर लिया। अभी तक ये डिसाइड नहीं हुआ कि ये lap winding है या वेव वाइंडिंग है। एक और आर्मेचर ले लेते हैं। मान लो कंडक्टर यहां से गया, सेम केस, डिसाइड नहीं हुआ है अभी तक कि ये कौन सी वाइंडिंग है। अब अगर मान लो हम यहां से आगे चले जाते हैं ऐसे, तो यहां पे एक वेव बन गई, ये वेव वाइंडिंग है। लेकिन lap winding के केस में हमको पीछे ही आना पड़ता है, ठीक है, पीछे ही आना पड़ेगा। अब जैसे ही हम lap winding में के केस में पीछे आएंगे तो हमको डिसाइड करना पड़ेगा कि हम पीछे आने के बाद नया कॉइल पहले वाले के राइट से शुरू करें या पहले वाले के लेफ्ट से शुरू करें। तो अगर हम पीछे आ करके राइट से शुरू करते हैं तो वो कुछ ऐसा बनेगा, ठीक है, कुछ ऐसा बनेगा, ये दूसरा कॉइल, राइट, कुछ ऐसा बनेगा। तो अब यहां पे ये देखो कि ये कॉइल और ये कॉइल, अगर हम इसको नाम दें तो स्लॉट का नाम 1 6 2, मतलब हम ये मान के चल रहे हैं कि 1 2 3 4 5 6 7, ये मान लो सातवां है, ठीक है। तो अब हम कह रहे हैं कि कॉइल 1 और दूसरा जो गया है कॉइल 6, 1 और 6 से पहला टर्न कंप्लीट हुआ, लेकिन दूसरा टर्न कंप्लीट करने के लिए हम जो फैशन मतलब प्रोग्रेसिव वाइंडिंग, ये क्यों प्रोग्रेसिव है हम पिछले वीडियो में बताए थे, इसके राइट से शुरू हो रहा है। तो progressive winding P, progressive winding को हम राइट हैंडेड वाइंडिंग भी कहते हैं। और अगर हम इसको यहां से शुरू ना करके, ये मेरा पहला कंडक्टर है, अगर हम इसको यहां से शुरू करते थोड़ा पीछे से, तो हमको थोड़ा सा यहां रुकना पड़ता पीछे, ठीक है। तो ये होता है रेट्रोग्रेसिव। तो ये पहले स्लॉट के लेफ्ट से शुरू हो रहा है, तो इसको हम रेट्रोग्रेसिव वाइंडिंग या लेफ्ट हैंडेड वाइंडिंग कहते हैं, ध्यान रखना। लेफ्ट से शुरू हो रहा है इसलिए लेफ्ट हैंडेड, ये राइट से शुरू हुआ था राइट हैंडेड वाइंडिंग। अभी चलो बताओ राइट हैंडेड वाइंडिंग का क्या मतलब होता है, रेट्रोग्रेसिव या प्रोग्रेसिव? समझ में आ गया? राइट हैंड मतलब प्रोग्रेसिव, लेफ्ट हैंड मतलब रेट्रोग्रेसिव।
लेकिन वेव के केस में फिलहाल ऐसा कोई लफड़ा नहीं है, हम वेव वाइंडिंग इसी तरीके से कर सकते हैं। एक और बात, यहां पर देख करके तुम तुरंत प्रोग्रेसिव या रिट्रोग्रेसिव समझ सकते हो, लेकिन यहां पर देख करके नहीं। क्यों? क्योंकि वेव के केस में हम प्रोग्रेसिव और रिट्रोग्रेसिव तब समझते हैं जब ये वायर वापस होकर के आता है। जैसे ये वायर कंप्लीट हो रहा है, कंप्लीट हो रहा है, ये तो गोल होता है ना, आर्मेचर गोल होता है, तो ये वायर गया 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 आया आया। अब जब दूसरा एंड यहाँ से आएगा तो अब फिर डिपेंड करता है कि अब जो नई वाइंडिंग आ रही है वो इसके राइट से शुरू हो रही है, इसके लेफ्ट से शुरू हो रही है। तो जब ये राइट से शुरू होगी तब कही जाएगी प्रोग्रेसिव सेम, और अगर लेफ्ट से शुरू हुई तो कही जाएगी रिट्रोग्रेसिव सेम। लेकिन front pitch और बैक पिच का मामला दूसरा है इन दोनों केसेस में। देखो, front pitch के लिए एक डिफिनीशन है। फ्रंट मतलब कोई कैसे भी समझाए कि इसका इसका डिस्टेंस ले लो, इसका इसका डिस्टेंस ले लो, लेकिन front pitch का एक डिफिनीशन है। डिफिनीशन ये है कि कम्यूटेटर जो कि इसके पहले लगा, इसके मतलब लगा होता है ना यहाँ पे कम्यूटेटर, आर्मेचर होता है, उसके आगे कम्यूटेटर लगा होता है, तो ये आर्मेचर उसके आगे कम्यूटेटर लगा हुआ है, उसमें सेगमेंट्स होते हैं। ये एक सेगमेंट, दो सेगमेंट, तीन सेगमेंट, चार सेगमेंट, कितने सेगमेंट होंगे ये हम लोग डिस्कस कर चुके थे पिछले वाले वीडियो में कि जितना टर्न होता है उतने ही सेगमेंट होते हैं। अब जैसे मान लो कि यहाँ पे एक वायर ये है, एक कंडक्टर ये है, एक कंडक्टर ये है, ये दोनों आपस में जुड़े हुए हैं, तो इसको हम लोग ला करके एक यहाँ से इसको मिटा दो और इसको ऐसे करके कनेक्ट कर दो यहाँ पे। तो एक सेगमेंट से जो जो वायर्स जुड़े हुए हैं उनके बीच का गैप कितना है, तो गैप को हम मीटर सेंटीमीटर में नहीं बताते, हम नंबर ऑफ स्लॉट्स में बताते हैं। तरीका क्या होता है, मान लो ये काउंटिंग 1 है, ये काउंटिंग 6 है, तो ये 5 6, मान लो ये फिर ये 11 होगी, ठीक है। तो करना क्या होता है कि नंबर ऑफ स्लॉट्स फाइंड कैसे करते हैं, मतलब हम कैसे पता करेंगे कि इसके बीच में कितना गैप है। तो हम कह रहे हैं कि हम इसको इंची टेप ला के ही नापते, इस 11 में से इस 6 को घटा देते हैं तो वो आती है फ्रंट वाइंडिंग, मतलब front pitch. और बैक पिच का सीधा यही मतलब है, ये हो गया तुम्हारा बैक पिच, ठीक है। बैक पिच का सिर्फ इतना ही मतलब है कि जो टर्न कंप्लीट हुआ है तो एक टर्न को कंप्लीट होने में कितने के बाद तुम दूसरा इंसर्ट किए हो वो तुम्हारा हो गया YB back pitch, और ये हो गया तुम्हारा YF front pitch. Front pitch निकालना सीखो, front pitch को समझो। और ये कैसे निकलेगा, ये 6 है, ये 1 है, तो 6 माइनस 1 से तुम्हारा निकल जाएगा बैक पिच, और 11 माइनस 6 से तुम्हारा निकल जाएगा front pitch. और देखो प्लस पॉइंट ये है कि दोनों के दोनों बराबर आ रहे हैं। ये देखो 6 माइनस 1 से कितना निकला 5, और 11 माइनस 6 कितना निकला फिर से 5।
तो front pitch और बैक पिच इसमें क्लियर हो गया। तो wave winding में फ्रंट पिच और बैक पिच को क्लियर करने के लिए हम लोगों को ये चेक नहीं करना पड़ता कि ये रेट्रोग्रेसिव है या प्रोग्रेसिव है, लेकिन lap winding के टाइम पे हमको वाइंडिंग करने के पहले ही ये डिसाइड करना पड़ता है कि हम रेट्रोग्रेसिव में करें या प्रोग्रेसिव में करें। तो यहाँ पर हम प्रोग्रेसिव में किए हैं, इसमें हम रेट्रोग्रेसिव में किए हैं। अब इसमें फ्रंट और बैक देखो। अब मान लो यहाँ पे कम्यूटेटर लगा हुआ है, ठीक है, और इसमें सेगमेंट्स बने हुए हैं, तो ठीक है, फ्रंट में कौन से दो वायर इसमें ऐड करोगे तुम सेगमेंट में? तो कोई यही तो वो वायर है ना, ये वाला वायर और ये वायर आपस में कनेक्टेड है, इनको यहाँ से मिटा दो। इसी को ना तुम चाहे यहाँ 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 कहीं ऐड करोगे तो ये दोनों आपस में फ्रंट पे जुड़े हुए हैं, ये दोनों वायर आपस में फ्रंट पे जुड़े हुए हैं, तो इसलिए ये जो गैप होगा उसको बोलेंगे front pitch. पिच कैसे निकालते हैं, फिर से हम रिपीट कर रहे हैं। पिच निकालने के लिए कोई इंची टेप वगैरह लेके हम नापते नहीं हैं, इस नंबर को इस नंबर से घटा दो, मतलब 6 माइनस 2 तो 4 आ गया, ठीक है। अब बैक पिच कैसे निकालोगे? बैक पिच का सिंपल फंडा, जब पहला टर्न तुम कंप्लीट किए थे उस समय कितने का गैप रखे थे? जब तुम पहला टर्न यहाँ पे कंप्लीट किए हो कितने का गैप रखे हो? 1 और 6, तो 6 माइनस 1 5। तो तुम्हारी इस केस में तुम्हारा बैक पिच कितना आया था? सॉरी, हाँ, बैक पिच कितना आया था? बैक पिच निकालने के लिए 6 माइनस 2 किए थे, सॉरी बैक पिच ये है, 6 माइनस 1 किए थे, 6 माइनस 1 5 आ गया था। इसमें भी कितना आया था? 5 आया था। इसमें फ्रंट पिच कितना आया था? 5 आया था। इसमें फ्रंट पिच कितना आएगा? YF। Front pitch कितना आएगा बताओ? ये दोनों वायर कहाँ जुड़े हुए हैं? यहाँ जुड़े हुए हैं। 6 माइनस 2, 6 माइनस 2 4 आ गया। तुम एक चीज नोटिस करो कि यहाँ पर बैक पिच ज्यादा है फ्रंट पिच से, बैक पिच ज्यादा हो गई। तो एक कॉन्सेप्ट यहाँ पे समझ में आता है कि अगर बैक पिच ज्यादा है तो वो है प्रोग्रेसिव वाइंडिंग। इसको एक और तरीके से समझो, यहाँ पर एक कॉन्सेप्ट आता है winding pitch का, लेकिन उसको हम अभी आगे लेंगे, पहले इसमें समझ लो इसमें बैक पिच कैसे निकालोगे, फ्रंट पिच कैसे निकालोगे, ठीक है। तो अब यहाँ पे सेगमेंट बना दो कम्यूटेटर का, ठीक है। कौन से दो वायर आपस में यहाँ पे कनेक्ट करोगे? यहाँ से मेरा पहला टर्न शुरू हुआ था, ठीक है, दूसरा टर्न मेरा यहाँ से शुरू हो रहा है, ये वाला। तो ये देखो, ये वाला लाइन देखो, इसको यहां से तुम मिटा दो और इसको कनेक्ट कर दो किसी सेगमेंट में। तो कौन से दो वायर कनेक्ट हुए फ्रंट में? ये दो वायर कनेक्ट हुए, तो इनके बीच का डिस्टेंस निकाल लो। डिस्टेंस कैसे निकालेंगे? मान लो यहाँ पे नंबरिंग ठीक से हम नहीं किए हैं, नंबरिंग अगर तुम पहले शुरू से एकदम बढ़िया से आर्मेचर बना करके उसको 1 2 3 4 काउंट करोगे तो मान लो इसका नंबर पड़ रहा है 8, सपोज इसका नंबर पड़ रहा है 8 और इसका नंबर पड़ रहा है कुछ भी मान लो 3 मान लो, तो 8 माइनस 3 कर देना, ठीक है, आ जाएगा। तो बस कॉन्सेप्ट को समझो कि फ्रंट पिच बैक पिच निकलता कैसे है, इस तरीके से फ्रंट पिच निकल जाएगा। अब इसमें बैक पिच कैसे निकालोगे? तो बैक पिच तो यही तो हुआ बैक पिच, बैक पिच तो हमेशा हर मामले में बैक पिच तो उतना ही है। पहला टर्न कंप्लीट हुआ तो कितने का गैप रखे थे तुम इन दोनों में, वो तुम्हारा बैक पिच हुआ। इस केस में भी पहला टर्न कंप्लीट हुआ, कितना बैक पिच है, इसमें पहला कंप्लीट हुआ, कितना बैक पिच है, ऐसे निकलता है बैक पिच। चलो अब इसी में हम लोग एक्स्ट्रा ऐड कर देते हैं वाइंडिंग पिच, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर एक बात हम छोड़ दिए कि यहाँ पर जो तुम्हारी बैक पिच और फ्रंट पिच में देखो, यहाँ पे बैक पिच कितना है, बैक पिच सिर्फ इतने का गैप है, ठीक, बैक पिच, लेकिन फ्रंट पिच में इतने का गैप है, तो हमें फ्रंट पिच ज़्यादा हो गया। तो यहाँ पर तुम्हारा YB है वो छोटा पड़ जा रहा है फ्रंट पिच से, फ्रंट पिच बड़ा है यहाँ पे, ठीक। अब एक बात समझते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट, वाइंडिंग पिच क्या है, वाइंडिंग पिच क्यों जरूरी है निकालना। जब बात इतने पे समझ में आ जा रही है तो वाइंडिंग पिच क्यों निकालना जरूरी है। अगर तुम वाइंडिंग पिच जानते हो तो तुम डायरेक्ट बता सकते हो कि ये winding pitch retrogressive lap winding की है या प्रोग्रेसिव lap winding की है। मतलब जो वाइंडिंग की गई है अगर उसका बैक पिच पता हो तो तुम बता दोगे कि वो कौन सी वाइंडिंग है। तो देखते हैं वाइंडिंग पिच क्या होता है। एक टर्न यहाँ कंप्लीट हुआ, दूसरा टर्न यहां से शुरू हो रहा है, तो ये गैप को हम बोलते हैं वाइंडिंग पिच। पहला टर्न जहां से शुरू हो रहा है, ध्यान रखना, पहला टर्न जहां से शुरू हो रहा है, दूसरा टर्न जहां से शुरू हो रहा है, दोनों का गैप निकाल दो। जैसे इस एग्जांपल में यहाँ पे 1 है, यहाँ पे 11 है, तो 11 माइनस 1 कर दो, तो 11 माइनस 1 करोगे तो कितना आएगा, 10 आएगा। ये तो मेन लॉजिक हो गया, ये तो मेन लॉजिक हुआ। लेकिन फॉर्मूले में क्या करो तुम, फॉर्मूले पे जाओगे तो कैसे जाओगे, इसको और इसको ऐड कर दो, मतलब बैक पिच और फ्रंट पिच को ऐड कर दो, ये पूरा पिच आ जाएगा। मतलब winding pitch is nothing but back pitch plus front pitch. आ गया वाइंडिंग पिच। देखो वाइंडिंग पिच इसमें कितना आया था, सॉरी बैक पिच कितना आया था, 5 आया था, फ्रंट पिच कितना आया था, 5 आया था, दोनों को जोड़ दो 10 आ जाएगा वैसे भी। तो फॉर्मूले पे काम करो और ध्यान रखना इसके लिए वेव वाइंडिंग के लिए हम जब फार्मूला यूज करते हैं तो उसमें प्लस साइन यूज करते हैं। क्यों प्लस साइन यूज करते हैं? क्योंकि हमको इसको और इसको जोड़ना होता है। अब इसको समझते हैं कि जब हम इसमें वाइंडिंग पिच निकालते हैं तो YB minus YF करते हैं। ऐसा क्यों करते हैं, ध्यान रखना, प्लस और minus, YB plus YF winding pitch का फार्मूला है। किस केस में, अगर पॉजिटिव साइन यूज कर रहे हैं किस केस में, लैप वेव वाइंडिंग में, ध्यान रखना वेव वाइंडिंग में प्लस, वेव बनती जा रही है, प्लस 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 ऐड होता जा रहा है तो प्लस। और lap winding में नेगेटिव साइन यूज करते हैं, तो नेगेटिव साइन यूज कर रहे हैं कैसे, अब इसका फिजिकल मतलब समझो क्यों ऐसा कर रहे हैं। फिर से कॉन्सेप्ट पर जाओ, पहला वायर कहाँ पर है? पहला टर्न यहां से शुरू हुआ था, दूसरा टर्न कहाँ से शुरू हो रहा है? यहां से। तो दोनों के बीच का gap, winding pitch. Same concept यहां भी है, पहला टर्न दूसरा टर्न, पहले टर्न का पहला वायर, दूसरे टर्न का पहला वायर, मतलब पहला टर्न कहाँ से शुरू हुआ, दूसरा टर्न कहाँ से शुरू हुआ, गैप फाइंड करो, गैप को निकालो। पहला टर्न कहाँ से शुरू हुआ? एक से। दूसरा टर्न कहाँ से शुरू हुआ? यहाँ से। गैप को निकालो, वाइंडिंग पिच। अब ध्यान रखो, वाइंडिंग पिच का फॉर्मूला तो YB minus YF होता है, और इस केस में तुम्हारा बैक तो छोटा है, बैक पिच छोटा है, तो इसका मतलब फॉर एग्जाम्पल मान लो कि ये तुम्हारा आया 4 और ये तुम्हारा आया 6, तो ये तुम्हारा आ गया नेगेटिव नंबर -2। मतलब ये रिट्रोग्रेसिव है या प्रोग्रेसिव है? तो देखो ये रिट्रोग्रेसिव है। रिट्रोग्रेसिव के केस में वाइंडिंग पिच हमेशा नेगेटिव आएगी। ये 4 और 6 में एग्जाम्पल ऐसे अपने मन से ले लिए हैं। अब इस केस में देखो, इस केस में वाइंडिंग पिच 5 थी और front pitch 4 था, लेकिन फॉर्मूला यही लगेगा। अगर हम वाइंडिंग पिच निकाल रहे हैं तो YB minus YF ही लगेगा। YB का मान कितना है? 5, और इसमें 4, तो 5 माइनस 4 1, तो इसमें पॉजिटिव आ रहा है, इसमें नेगेटिव आ रहा है। तो अगर हम तुमसे बोलें कि वाइंडिंग पिच नेगेटिव है तो वो कौन सी वाइंडिंग होगी? तो सबसे पहली बात, अगर वाइंडिंग पिच नेगेटिव है तो वो वेव तो होगी ही नहीं, वेव तो वो होगी नहीं। नेगेटिव का गेम सिर्फ लैप में है, लैप में पॉजिटिव भी है, लैप में नेगेटिव भी है। तो लैप में आ जाओ तो पहले बोलोगे कि भैया अगर वाइंडिंग पिच नेगेटिव है तो ये होगी lap winding. अब lap winding में रिट्रोग्रेसिव होगी या प्रोग्रेसिव होगी? तो सिंपल रिट्रोग्रेसिव नेगेटिव। तो ध्यान रखो, जब भी कोई चीज पीछे आती है, घटती है, तो वाइंडिंग पिच इसीलिए निकालते हैं, वाइंडिंग पिच नेगेटिव। तो एक ट्रिक बना लो, वाइंडिंग पिच नेगेटिव तो lap winding है और रिट्रोग्रेसिव वाइंडिंग है। बस यही बात ध्यान रखो कि लैप लाइफ टाइम याद रखो, लैप रिट्रोग्रेसिव मतलब नेगेटिव, और बाकी दोनों में लैप प्रोग्रेसिव में पॉजिटिव होगी और लैप सॉरी वेव में पॉजिटिव होगी। वेव में पॉजिटिव होगी वाइंडिंग पिच। अब यहां भी वाइंडिंग पिच पॉजिटिव है, यहां भी वाइंडिंग पिच पॉजिटिव है, लेकिन इसका डिफरेंस कैसे समझोगे कि अगर हम तुमको एक वाइंडिंग पिच देते हैं सिंपल सा, मान लो वाइंडिंग पिच तुमको दिए 2, तो तुम कैसे कंफर्म करोगे कि वाइंडिंग पिच 2 जो है वो लैप का है या वेव का है? नहीं कंफर्म कर पाओगे। बस एक लॉजिक समझ लो कि यहाँ पर जो वाइंडिंग बैक पिच होता है और जो फ्रंट पिच होता है वो ऑलमोस्ट बराबर होता है, ऑलमोस्ट क्या बराबर ही होता है, ठीक है। हम लोग बराबर रखने की कोशिश करते हैं क्योंकि हमको मैक्सिमम ईएमएफ चाहिए होता है, मैक्सिमम एफिशिएंसी चाहिए होती है, तो इसको हम लोग बराबर रखते हैं। और नेक्स्ट, इसको जब ऐड करोगे तो आएगा वाइंडिंग पिच। तो वाइंडिंग पिच जो होता है वो बड़ा होता है बैक पिच से भी और बड़ा होता है फ्रंट पिच से भी। ध्यान रखना यहाँ पे बराबर साइन लगेगा, ये दोनों आपस में बराबर होता है लेकिन ये बड़ा होता है। लेकिन इस केस में अगर तुम देखो, ये कौन सा केस है, इसको मिटा दे रहे हैं, नहीं अभी नहीं मिटाएंगे। चलो इस केस में अगर तुम देखो तो जो वाइंडिंग पिच है, या वाइंडिंग पिच, वाई मतलब पिच, डब्ल्यू मतलब वाइंडिंग, वाइंडिंग पिच बड़ा है छोटा है, इस केस में हम बात कर रहे हैं। अगर हम लिखें कि हाँ, तो वाइंडिंग पिच मेरा छोटा होता है किससे, वाइंडिंग पिच घटा के आता है, तो वाइंडिंग पिच मेरा छोटा होगा फ्रंट पिच से, और फ्रंट पिच छोटा होता है बैक पिच से। अब देखो इसको फिजिकली समझो, इसको हम कहते हैं वाइंडिंग पिच, करेक्ट। इतने गैप को हम कहते हैं वाइंडिंग पिच, तो ये गैप सबसे छोटा है। इतने गैप को हम कहते हैं फ्रंट पिच, सही बात है। और इस पूरे गैप को हम कहते हैं बैक पिच। मतलब ये जो बैक पिच है वो इस वाले पिच का और इस वाले पिच का समेशन है, या ऐसे कहो कि ये जो वाले पिच है वो इसमें से इसको घटा दो, तो ये बैक पिच है, ये फ्रंट पिच है। सारी बात समझ में आ गई, ठीक है। अब हम लोग आगे करेंगे, कम्यूटेटर सेगमेंट वगैरह का कॉन्सेप्ट लेंगे, कम्यूटेशन का कॉन्सेप्ट लेंगे, और बहुत इंपॉर्टेंट कम्यूटेटर पिच भी लेंगे। और एक बात और है, average pitch यहाँ पे समझ लो वो कुछ भी नहीं है, YA average pitch ये कुछ भी नहीं है। फॉर्मूला हमेशा ये रखना, YB plus minus YF by 2, ठीक है। अगर वेव, जैसे एवरेज कैसे निकालते हैं हम लोग, एवरेज निकालने के लिए हम लोग वो करते हैं ना, कोई दो नंबर लो उसको जोड़ो बाई 2 कर दो, तो वेव के केस में प्लस यूज कर देना और लैप के केस में माइनस यूज कर देना, average pitch निकल जाएगी, ठीक है। अब नेक्स्ट टॉपिक लेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो। हाँ एक और बात, एक और बात, एक और बात, रात में 1 बजे वीडियो बना रहे हैं, मेरे मार्कर का इंक खत्म हो गया था और रात में मार्केट भी नहीं खोला है। और पता है क्या किए, पेन लिए, पेन का इंक लिए, इंक को पानी में घोले और उसको मार्कर में डाल दिए और लिख दिए। वैसे काम बन गया मेरे ख्याल से, ठीक है। कमेंट करना कैसा लगा, ठीक है, और शेयर कर देना, लाइक जरूर करना।